नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वाघ और आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे फूड आइटम्स के बारे में जो आपको आपके weight loss में मदद करते हैं, आपकी एक्स्ट्रा चर्बी को पिघलाने में हेल्प करते हैं। वीडियो कर शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला फूड आइटम है आलमंड्स यानी कि बादाम। दोस्तों, बादाम एक ऐसी चीज़ है जो आपको weight loss में बहुत मदद करती है। इसमें होने वाले पोषक पदार्थ और मिनरल्स जैसे कि प्रोटीन और फाइबर आपको मदद करते हैं आपके weight loss में। अगला पदार्थ है ऑलिव ऑयल। दोस्तों, ऑलिव ऑयल एक सबसे बेहतरीन कुकिंग ऑयल माना जाता है, बल्कि हमारे यहाँ इतना यूज़ नहीं होता क्योंकि यह थोड़ा सा महंगा है। लेकिन ध्यान में रखिए, ऑलिव ऑयल में होने वाला ओलिक एसिड एक ऐसा पदार्थ है जो आपके शरीर में होने वाली एक्स्ट्रा चर्बी को ब्रेक करता है और इसी तरह आपको weight loss में मदद करता है। तीसरा फूड आइटम है दोस्तों और उसका नाम है ब्लूबेरीज। ब्लूबेरीज में बहुत सारी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, फाइबर होते हैं और यह फाइबर्स आपका पेट भरा रखने में यानी आपको सटाइटी देने में मदद करते हैं। यह सटाइटी आपको बार-बार खाने से रोकती है और हाई एंटीऑक्सीडेंट्स आपको weight loss करने में मदद करते हैं। अगला फूड आइटम है दोस्तों और उसका नाम है लेंटिल्स यानी हमारे घर में होने वाली अलग-अलग प्रकार की दाल। दाल जैसे मूंग दाल, मसूर दाल। यह दाल हमारे weight loss में बहुत ही मदद करती है। इसमें फाइबर, प्रोटीन्स और रेजिस्टेंस स्टार्च होने की वजह से यह हमारे मेटाबॉलिज्म यानी पाचन को बढ़ावा देती है और हमारे weight loss की प्रोसेस को बढ़ावा देती है। आगे का फूड आइटम है दोस्तों अंडे का सफ़ेद वाला हिस्सा। अंडे का सफ़ेद वाला हिस्सा एक ऐसा फूड आइटम है जिसमें कैलोरीज बहुत ही कम होती है और प्रोटीन की बहुत सारी मात्रा होती है। अगर आप रोज़ाना आपके ब्रेकफास्ट में अंडे का सेवन करते हैं यानी अंडे का सफ़ेद वाला हिस्सा खाते हैं तो आपका पेट दिन भर भरा रहता है और आपकी बार-बार स्नैकिंग की चाहत को कम करता है और इस तरह वो आपको weight loss में मदद करता है। आगे का फूड आइटम है दोस्तों ओट मील। ओट मील यह एक ब्रेकफास्ट के लिए अच्छा ऑप्शन है। यह हमें बहुत सारी एनर्जी यानी ऊर्जा देता है। अगर आप रोज़ाना ब्रेकफास्ट में ओट मील का सेवन करते हैं तो इसमें होने वाला सोल्यूबल फाइबर मतलब अ, पिघलने वाला फाइबर यह हमारे शरीर में होने वाले चर्बी की मात्रा को रेगुलेट करता है, कंट्रोल रखने में मदद करता है और इस सोल्यूबल फाइबर का नाम है बीटा ग्लूकॉन। अगला फूड आइटम है दोस्तों फ्लैक्स सीड्स यानी अलसी के बीज। अलसी के बीज में बहुत सारे फाइबर होते हैं और ऊर्जा बहुत कम होती है और यही वजह है कि यह आपके weight loss में मदद करता है। आप अगर अलसी के बीज का सेवन अल्टरनेट डे या रोज़ाना करते हैं तो आप पाएंगे कि आपके शरीर में होने वाले चर्बी धीरे-धीरे कम होने लगी है। आगे का फूड आइटम है दोस्तों ग्रीन टी। ग्रीन टी में कैटेचिन्स नाम का एक पदार्थ होता है जो आपके शरीर के पाचन को यानी मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देता है। ग्रीन टी में होने वाले कैटेचिन्स में एबिलिटी होती है जो आपके शरीर के फैट को, चर्बी को बर्न करे और यही वजह है कि यह आपके weight loss में मदद करता है। यह एक अच्छा डायूरेटिक भी है, यानी यह आपका वज़न जो पानी की वजह से बढ़ा हुआ है उसको कम करता है। और लास्ट फूड आइटम है जो एक फल है और वो है एप्पल। यह एक हाईली न्यूट्रिशियस फूड है। उसमें एंटीऑक्सीडेंट्स, मिनरल्स की बहुत सारी मात्रा होती है और यह खाने के बाद वो आपका पेट भरा रखता है और यही वजह है कि आपके weight loss में मदद होती है। दोस्तों, मुझे पता है ये वीडियो 100% इन्फॉर्मेटिव है और आपको 200% अच्छी लगेगी। इस वीडियो को बड़ा थम्स अप दे और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।